हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel APNA SAPNA में। दोस्तों, मैं हमेशा की तरह उपस्थित हूँ आपके सपनों का हल लेके। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे YouTube channel APNA SAPNA में नए हैं तो हमारे YouTube channel APNA SAPNA को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले SAPNO KA MATLAB पता चल सके। तो दोस्तों, आज हम सपने के विषय में बात करेंगे कि अगर आप अपने Sapne me khud ko mara huwa या खुद को मृत अवस्था में देखते हैं तो यह सपना आपके आने वाले जीवन में क्या प्रभाव डालेगा और इस सपने का क्या स्वप्न फल होगा। क्योंकि दोस्तों, कभी-कभी हम ऐसे सपने देखते हैं जिसे देखने के बाद हम डर जाते हैं और जब भी हमारी नींद टूटती है तो उसके बारे में सोचते हैं, उसके बारे में व्याख्या करते हैं कि आखिर जो सपने हमें आते हैं इस सपने का क्या मतलब होता है और ऐसे सपने हमें क्यों आते हैं। तो ज्योतिष शास्त्र कहता है कि दोस्तों कि जो भी सपने हम रात को सोने के बाद देखते हैं वे हमारे असल ज़िंदगी से जुड़े होते हैं। कुछ सपने हमें शुभ संकेत देती है, वहीं कुछ सपने में अशुभ संकेत देती है। और सपने जो होती है वो हमारी भूतकाल की घटी घटनाएं को एवं भविष्य में होने वाली घटनाएं को स्वप्न फल के द्वारा संकेत करती है। और ऐसा ही माना गया है Sapne me khud ko mara huwa या मृत अवस्था में देखना। कहा जाता है कि अगर आप Sapne me khud ko mara huwa देखते हैं तो आने वाले निकटतम समय में यानी जल्दी समय में आपको धन की लाभ हो सकती है। यानी आपका जो धन काफ़ी समय से जो रुका हुआ था उसमें आपको वो धन आपको प्राप्त हो सकती है। एवं ज्योतिष शास्त्र यह भी कहता है कि अगर आपको Sapne me khud को आप अगर मरा हुआ देखते हैं तो आपकी दीर्घ आयु यानी लंबी आयु की ओर इंडिकेट करती है Sapne me khud को मृत अवस्था में देखना। तो कुल मिलाकर दोस्तों, Sapne me khud को मृत अवस्था यानी मरा हुआ देखना यह एक अच्छा और शुभ स्वप्न माना गया है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद दोस्तों।